हेलो फ्रेंड्स मैं अमित आप सबका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल एवन स्टडीज पे तो गुवर्मेंट जोपस की लेटेस्ट अपडेट के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बोलेगा क्योंकि यहां पी आपको मिलती है दो से तीन वीडियो डे जिसके आवेदन जो एल्टी ग्रेड शिक्षक भरती का ओनलाइन आवेदन 15 से ठीक है फ्रेंड्स तज्या ब्यूरो इलाहबाद राजकिया माद्यमिक स्कूलों में एल्टी ग्रेड शिक्षकों की भरती के लिए उम्र के लिए उत्तर प्रदेख लोक्ष सेवा आयोग में ने मंगलवार को नोटिवकेशन जारी कर दिया है कुल एक 10,768 पूरुष महिला शिक्षकों की भरती के लिए आयोग 15 मार्च से ओनलाइन आवेदन लेगा उत्तर प्रदेख लोक्ष सेवा आयोग की यह अब तक की सबसे बड़ी प्रिक्षा होने जा रही है एल्टी ग्रेड प्रिक्षा क्राने के लिए शासन से मिली जिम्मेदारी के बाद आयोग ने पहले तो 9,822 पदों पर भरती के लिए त्यारी शुरू की थी लेकिन पिछले कुछ दिनों पदों की संख्या बढ़ कर 10,768 हो गई है जिसमें पुरुष सिक्षकों के लिए 5, 5,364 और महिरा शिक्षकों के लिए 5,404 रिक्त पदों पर भरती होगी यह भी कहा गया है कि रिक्तियों की संख्या विशेष्ट प्रिस्तितियों में शासन के अनुरोध पर घट भढ़ सकती हैं आयोग के सची जगदीश ने बताया कि ओनलाइन आवेदन 15 मार्च से होंगे परिक्षा शुल्क बैंक में 12 अपरेल 2018 तक जम्ह किये जा सकते हैं और ओनलाइन 16 अपरेल तक सविकार किये जाएंगे आवेदन करने वालों के लिए कहा गया कि चैयन के लिए अभी आर्थियों को 1 जुलाई 2018 को 21 साल की आयोवश्य पूरी करनी चाहिए और उन्हें 40 साल से अधिक नहीं होना चाहिए मतलब 1 जुलाई 2018 को 21 से कम नहीं होनी चाहिए यानि उनका जनम 2 जुलाई 1978 से पहले और 1 जुलाई 1997 के बाद का नहीं होना चाहिए दिव्यांग जनों के लिए अधिकतम आयो 55 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए यानि उनका जनम 2 जुलाई 1963 के पहले का नहीं होना चाहिए ओलान आवेदन उत्तरप्रदेश लोग सेवा आयो की वेबसाइट www.uppst.up.nic.in पर किये जा सकते हैं तो दोस्तों यह है मेरी आज की वीडियो जिसमें एल्टी ग्रेड शिक्षक बरती के बारे में आपको बताया रहा हूँ और यह 15 मार्च से स्टार्ट हो जाएगी ऐसी ही और वीडियो के लिए लेटेस्ट अपडेट के लिए गवर्मेंट जोब्स की रिक्रूट्मेंट के बारे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा साथ ही साथ दबा दीजेगा जिससे आपको साथ ही साथ नोटिफिके करना मत बूलेगा थैंक्यू